नमस्कार, सलाम वालेकुम। kambakht paisa के नए लाइव वाले आयाम पर आपका स्वागत है दोस्त। कुछ वर्ष पहले, लगभग ढाई साल पहले, जब covid का दौर आया था या फिर जब शुरू हुआ था, तो ये अटकलें लगाई जा रही थी कि सबसे ज्यादा प्रभावित लॉकडाउन से और travel रिस्ट्रिक्शन से जो सेक्टर होगा वो travel and tourism होगा। और इस सेक्टर ने बहुत सफर किया एक साल तक। जैसे ही लॉकडाउन खुला, लोगों ने धीमे धीमे travel करना दोबारा शुरू किया। अभी धीमे धीमे वो हालात पहुंच रहे हैं कि travel and tourism sector अपने उस मुकाम पर पहुंचेगा जहां वो covid के पहले था। पर इसमें कितनी देर लगेगी और किस तरह की अड़चने आएंगी, किस तरह के नंबर्स आएंगे और kambakht paisa गुरु इस सेक्टर को कैसे ट्रीट करेगा, इस पर बात करने के लिए आज मेरे साथ जुड़ रहे हैं Aloke Bajpai, who is the co-founder and group CEO of ixigo. Alok ji नमस्कार, कैसे हैं आप?
नमस्कार अभिनव, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
बहुत बढ़िया, समय के साथ साथ बेहतर भी हो रहा हूं, पर और बेहतर करने के लिए मैं आपसे पहला सवाल यह पूछना चाहता हूं कि ixigo पिछले दो सालों में किस तरह के दौर से गुजरा है, किस तरह के चैलेंजेस आए हैं और किस तरह की जर्नी आपके साथ रही है?
तो अभिनव, हमने पिछले दो साल में जितना कुछ देखा है वो शायद अपनी पूरी लाइफ टाइम, हमारी कंपनी को पंद्रह साल हो गए और उसमें इतना इतना ज्यादा जिसको कहेंगे ऊंच नीच का खेल हमने नहीं देखा था।
हम्म। ओके। <laughs>
तो और और मैं आपको समझाता हूँ, तो जब लॉकडाउन अनाउंस हुआ है मार्च 2020 में आ, और एकदम से बोला गया है कि ट्रेन, फ्लाइट, बस सब बंद हो जाएंगी हमारे देश में, और ऐसा हमारे देश में किसी भी युद्ध में भी नहीं हुआ है कि ट्रेन बंद करी गई हो। उन्नीस सौ उन्नीस सौ बासठ में भी ट्रेनें चल रही थी।
जी हाँ। जी।
तो आ, हमारे लिए तो वो एक आ, बहुत ही शॉकिंग दिन था, क्योंकि हमें पता था लॉकडाउन लगेगा, बट हमें ये नहीं पता था कि सब कुछ बंद कर दिया जाएगा।
ओके।
तो हालांकि मेंटली प्रिपेयर्ड थे कि कुछ ना कुछ होने वाला है, बट ये नहीं पता था कि आ, सब कुछ बंद हो जाएगा और हमारा रेवेन्यू जो है वो जीरो की ओर अग्रसर।
जी हाँ, that's correct.
तो आ, तो जब
इनफैक्ट बहुत सारी अटकलें ये भी लगाई जा रही थी कि बहुत सारी छोटी छोटी स्टार्टअप्स का रेवेन्यू उस टाइम मारुति के बराबर था, क्योंकि दोनों अंडा बटे पराठे पर स्थित थे।
<laughs> जी बिल्कुल। तो उस समय जब ये अनाउंसमेंट आया, मोदी जी ने अनाउंस किया, तो उस समय हमने सबसे पहले तो ये अनुमान लगाया कि कितने महीने या कितने साल अब हमें सोचना चाहिए कि मुश्किल का वक्त आ गया है, क्योंकि उस समय अनुमान लगाना बहुत मुश्किल था कि covid चलेगा कितनी समय और ये कितनी खतरनाक बीमारी है, ये किसी को नहीं पता था।
Okay ओके करेक्ट.
तो हमने जो है वर्स्ट केस के लिए प्लान करना चालू किया और वर्स्ट केस हमने अज्यूम किया कि छह से बारह महीने हम भूल जाते हैं कि travel खुलेगा भी।
ओके
आ, और हमने उस समय अपनी टीम के साथ एक जूम कॉल करी और उनको सबको एक कॉल पे लेके बोला कि देखिए बहुत ही डिफिकल्ट वक्त आ गया है। इनफैक्ट मैंने चर्चिल ने जो वॉर के पहले एक स्पीच पढ़ी थी पार्लियामेंट में, मैंने वो स्पीच पढ़ के सबको सुनाई कि we have to be ready to face the darkest hour of travel, right?
हम्म okay okay okay
Because the darkest hour is here and uh, it will need a lot of sacrifice, blood, and uh, everyone to come together to save ourselves, but we will save our island, right?
okay. Hmm hmm
That's that's what Churchill had talked about, and we talked about that to motivate people कि देखो हो सकता है कि बिजनेस हमारा लगे सबको कि बंद होने वाला है, लेकिन एज एंड when
मतलब आपने एम्प्लॉय मोटिवेशन को बरकरार रखा, मतलब आप ये कहना चाहते हैं उस दौर पे।
कोशिश करी, कोशिश करी, हमें खुद नहीं पता था एज फाउंडर्स कि अब क्या होने वाला है।
ओके ओके okay
सही बताएं तो उस वक्त अगर ये छह महीने से ज्यादा लॉकडाउन चलता तो हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि कंपनी को हम आगे बढ़ा पाते, ठीक है।
ओके ओके पर
लेकिन ये चीज हम अपने एम्प्लॉयज को नहीं बोल सकते
करेक्ट। पर आलोक, ये जो आप जो मुहिम बता रहे हैं, जो कहानी बता रहे हैं, in fact travel and tourism में almost every company was affected with it, और ये हर कंपनी की लगभग कहानी थी।
उनको।
पर जितना हम समझ पा रहे हैं, शायद आपने covid के दौरान अपने एम्प्लॉइज को निकाला नहीं था, आपने शायद फायरिंग से डील नहीं किया था। There was a no firing policy in place which I have been led to believe.
हाँ जी,
तो इसके बारे में आप कुछ बताना चाहेंगे अभी?
बिल्कुल बिल्कुल। तो इसी कॉल में हमने सबको रीअश्योर भी किया, क्योंकि हमने एज फाउंडर सोचा हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी इस समय हमारी टीम की तरफ है, क्योंकि आ, माहौल ऐसा था कि ना किसी को पता था इस वायरस में आ, ये वायरस किस तरह का है, क्या इसमें जान का खतरा है, क्या होगा क्या नहीं होगा।
ओके। पर आलोक, ये जो कहानी आपने बताई है मोटिवेशन की, फायरिंग्स ना करने की, कुछ दिनों पहले हमने एक स्टोरी भी करी थी दैट स्टार्टअप्स पिछले एक साल में, मतलब लगभग छह महीनों में, I am sorry, 2022 में 12,000 लोगों को निकाल चुके हैं फंडिंग विंटर की वजह से। और यहां पे हम एक केस देख रहे हैं जो covid के दौरान भी एक कंपनी फायर नहीं कर रही थी अपने एम्प्लॉइज को। तो ज्यादातर लोग ये जानना चाहते हैं कि इमोशनल एस्पेक्ट तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ये फाउंडर की स्ट्रेंथ भी दिखाता है, पर इकोनॉमिकली आपने कैसे इसको मैनेज किया?
नहीं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस समय हमारे पास एक्चुअली अगर हम इकोनॉमिकली सिर्फ कैलकुलेट करते कि छह महीने से ज्यादा चला तो हम क्या करेंगे, हमारे पास कोई जवाब नहीं था। लेकिन हमें ये उम्मीद जरूर थी कि अगर सब लोगों ने थोड़ा सेक्रीफाइस किया, सब लोगों ने थोड़ी सी सैलरी अपनी कम करने की मंजूरी दे दी, और इसके लिए सबसे पहले पहल हम फाउंडर्स ने करी।
Okay. हाँ।
हमने बोला कि देखो हम अपनी सैलरी कर रहे हैं जीरो, ठीक है, और लीडरशिप टीम के लोग भी हमारे बहुत ही दिलेर थे।
ओके,
उन्होंने बोला कि आप हमारी सैलरी 60-70% तक कट कर दो, हमें बस अपने बेसिक खर्चे निकालने हैं।
ओके,
और ये जो सिग्नल आया, इससे पूरी टीम में एक उम्मीद जगी कि हम लोग इसको मैनेज कर लेंगे और सरवाइव कर लेंगे। और सबने जितना जितना हो सका उतना लोगों ने बोला कि हमारी सैलरी कट कर दीजिए, और जब आप वापस दे पाओ, जब आप कुछ कर पाओ इसके बारे में, तब आप कर लेना, वो बात की बात है, बट अभी survival is important, sustaining is important.
तो मतलब इट
तो एवरीबडी केम टुगेदर, सब लोग मिल के uh, सबने ये एक सोल्यूशन निकाला। uh, उस कॉल पे uh, uh, मतलब
ओके, तो एक सस्टेन्ड एफर्ट से ना सिर्फ टीम का बल्कि फाउंडर्स का एक साथ आकर के ये आपने फीट पॉसिबली अचीव किया। बट आलोक, एक चीज मैं ये पूछना चाहूंगा, आपके नंबर्स इस दौरान कैसे ऊपर गए, नीचे गए पिछले साल के कंपैरिजन में? आपके एबिटा मार्जिन्स पे कोई फर्क पड़ा या फिर आपने एम्प्लॉइज को कोई अलग से लाइक ईसॉप्स ऑप्शंस देती हैं स्टार्टअप्स, आपने किस तरीके से ये इकोनॉमिक बैलेंसिंग एक्ट बिठाया, मैं वो जानना चाह रहा हूं।
हाँ, तो इसमें आ, मैं कहूंगा कि हमारा किस्मत ने बड़ा साथ दिया, और वो बताता हूँ किस तरह से।
Okay,
वो इस तरह से कि हमारा जो बिजनेस है जिसमें तीन मेन कंपोनेंट हैं, ट्रेन, बस और फ्लाइट, उसमें आ, सबसे ज्यादा हमारा फोकस रहा है छोटे शहरों के आ, जो ट्रैवलर्स हैं हमारे tier two, tier three, tier four city, जैसे अपने लखनऊ हो गया, पटना हो गया, रांची हो गया, इस तरह के जो शहर हैं वहां से हमारे पास बहुत सारे ट्रैवलर्स हमारे ऐप्स यूज करते हैं।
ओके, I see. हम्म
और उनमें से कई ऐसे हैं जो जैसे ही लॉकडाउन खुला वैसे ही बहुत तेजी से रिवेंज travel कह लीजिए या फिर उनकी जरूरत कह लीजिए कि कई लोग फंसे हुए थे दूसरे शहरों में, वो हमारे ऐप पे वापस बहुत जल्दी से आए।
हम्म हम्म
तो जैसे ही मुझे याद है पहले ये ट्रेन्स में खोला गया था, फिर फ्लाइट में खोला गया, और वहां पे आ, हमने देखा कि हमारा ट्रैफिक और बुकिंग्स जो है वो बहुत जल्दी प्री covid लेवल तक पहुंच गया उसी उसी साल के दौरान, और हमें इतना उसने जोश दे दिया।
हम्म और ये अटकलें लगाई भी जा रही थी आलोक कि जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा travel sector will be the first to revive. So you are right when you when you are saying that most of the people bounce back on revenge travel.
yes Yes, और हम हम क्योंकि ज्यादा फोकस्ड टीयर वन पे नहीं थे, टीयर टू ट्रैवलर्स पे थे।
Okay,
टीयर टू थ्री में आप समझिए कि travel एक एक नेसेसिटी है, it's not just for leisure.
okay,
अब कोई अगर मुंबई से इलाहाबाद अपने फैमिली के पास वापस जाना चाह रहा है, फंसा हुआ था लॉकडाउन के दौरान तो, या किसी वेव के दौरान, तो वो उसकी नेसेसिटी है।
हाँ, करेक्ट,
तो वैसी वैसे ट्रैवलर्स बहुत जल्दी वापस आए, राइट।
हम्म।
टीयर वन वाला travel तो काफी बाद में वापस आया है, वो तो पिछले साल आना चालू हुआ है, बट मैं 2020 के एंड की बात कर रहा हूँ, 2021 की शुरुआत की बात कर रहा हूँ। ऑलरेडी ये जो ट्रैवलर्स थे जो कह लें कहीं फंसे हुए थे या फिर जिनको अपनी फैमिली के पास वापस जाना था या काम पे वापस जाना था, बहुत तेजी से वापस आए और उन्होंने हमें बहुत फास्ट ग्रोथ दी।
हम्म। Okay.
यहाँ तक कि एफ वाई ट्वेंटी वन में हमने एफ वाई ट्वेंटी से ज्यादा रेवेन्यू करी और हमने उसमें एक एक्विजिशन भी कर डाला जो कि कंफर्म टिकट नाम की एक ट्रेन टिकटिंग कंपनी है, हमने वो एफ वाई ट्वेंटी में एक्वायर कर ली थी।
Okay. Correct.
और उसके तुरंत बाद हमने एक दूसरा एक्विजिशन भी किया छह महीने के अंदर जो अभी बस नाम की बस टिकटिंग कंपनी है। तो हमने हमने इस बीच में एक फंड रेज भी किया और उसके बाद हमने डीआरएचपी भी फाइल किया फॉर गोइंग पब्लिक।
ओके.
तो ये सारी चीजें उसी पीरियड में हुई है, उसी covid वाले पीरियड में।
Hmm. Okay okay okay. तो बट आलोक, अभी जिस तरीके से aviation sector के या फिर travel and tourism sector के डायनेमिक्स बदल रहे हैं, आकाशा airlines की एंट्री है, जेट एयरवेज की एंट्री है, अभी बहुत सारे बिजनेस डायनेमिक्स इस सेक्टर के बदल रहे हैं, तो आने वाले समय में किस तरीके की डायनेमिक इक्वेशन प्ले करेंगी और किस तरह के रोजगार अपॉर्चुनिटीज इस सेक्टर में आने वाले हैं?
जी। देखिए, अगर बिग पिक्चर देखें तो वो ये है कि हमारा देश अभी भी aviation के पेनिट्रेशन में आ, सारे डेवलपिंग कंट्रीज में सबसे आ, मैं कहूँगा कि बॉटम टेन परसेंटाइल में है, क्योंकि आ, हम प्री covid की अगर बात करें तो करीब चार लाख लोग डेली फ्लाइट लेते थे, राइट।
Okay.
और अगर मैं पूरे साल का भी देखूं तो करीब 110-120 मिलियन पैसेंजर करीब फ्लाइट्स पे चलते थे। अगर मैं यूनिक लोगों की बात करूं तो उसके आधे रह जाएंगे।
ओके.
तो करीब 50 से 60 मिलियन लोग हमारी पॉपुलेशन के सिर्फ फ्लाइट पे travel करते हैं साल में। तो पेनिट्रेशन जो है वो पांच परसेंट भी नहीं है पॉपुलेशन का।
Okay. I see.
जबकि अगर आप चाइना की बात करें, इनफैक्ट इवन अगर आप ब्राजील की बात करें या और डेवलपिंग कंट्रीज की बात करें, वहां पे पेनिट्रेशन डबल डिजिट्स में ऑलरेडी है। तो अभी हमारे पास बहुत ग्रोथ का अपॉर्चुनिटी है aviation में, इसीलिए बहुत सारे लोग अभी भी इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं।
Hmm.
नई airlines आ रही हैं, अकासा लॉन्च हो गई है, जेट एयरवेज वापस शुरुआत होगी इस साल। क्योंकि देखिए, अगर आप tier two three four market की बात करें, जहाँ छोटे शहरों की बात करें, जैसे पिछले दो साल में झारसुगुड़ा, डिब्रूगढ़, ये सब जो एयरपोर्ट्स थे यहाँ पर डेवलपमेंट हुआ है।
हम्म.
दरभंगा जैसे शहर में जो टीयर थ्री सिटी माना जाता है, वहां पे एयरपोर्ट खुल गया है, कनेक्टिविटी हो गई है।
Hmm. Hmm. Hmm.
शिरडी का एयरपोर्ट मॉडर्नाइज हो गया। तो बहुत सारे डेवलपमेंट हुए हैं छोटे शहरों में, जिसकी वजह से कनेक्टिविटी इंप्रूव हो रही है। उड़ान स्कीम में बहुत सारी airlines को फायदा मिला है एयर एयरक्राफ्ट डालने में।
Okay.
तो आई थिंक ये सारे डेवलपमेंट बहुत पॉजिटिव हैं और लॉन्ग टर्म बहुत बुलिश हूं मैं कि uh, India में aviation के लिए even for train and bus the opportunity is immense. हमारे यहाँ एवरेज स्पीड ट्रेन की विश्व औसत की वन थर्ड है।
नहीं, आप, ताकि आप पे ये आरोप ना लगाया जाए क्योंकि आप इस सेक्टर में हैं और इसलिए बुलिश हैं, मैं आपसे एक और सवाल पूछ लेता हूं। सवाल यह है कि किस तरह की एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज निकल करके आ रही है, किस तरह की skill sets की नए तरह की, क्योंकि ये kambakht paisa हमारा जो शो है आलोक, ये एक नए तरह का शो है और इसमें हम लोग बात करते हैं कि पैसे की डायनेमिक्स आपकी पर्सनल लाइफ में कैसे प्ले करती हैं और रोजगार उसमें एक बहुत बड़ा आयाम है।
जी बिल्कुल।
तो किस तरह की एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज आर आप in the aviation and travel and tourism sector specially?
बिल्कुल, तो अभी देखिए जो बाउंस बैक हो रहा है ना, उसमें आ, बीच में covid के दौरान बहुत सारे सेक्टर्स में विद इन travel हॉस्पिटैलिटी ले लें या आ, आप एक्टिविटीज एंड पैकेजेस ले लें, उसमें आ, काफी जॉब लॉसेस अनफॉर्चुनेटली हुए थे।
हाँ, करेक्ट,
और अब अब जो है रीबिल्डिंग जो हो रहा है, कई कई लीजर डेस्टिनेशंस में बाउंस बैक इतना स्ट्रांग है कि covid से प्री covid लेवल के ऊपर जा चुका है।
ओके,
लेकिन अभी भी वहां पे रोजगार अपॉर्चुनिटीज जो है वो सारी भर नहीं पा रही हैं। तो मैं कहूंगा हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में इस समय बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज हैं। अगर युवा हमारे जो दर्शक हैं वो हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में कुछ करना चाहिए, बहुत अच्छा टाइम है।
हम्म
Most of the hotel chains are hiring right now.
hmm Okay
अगर मैं aviation की बात करूं तो अगेन ग्राउंड स्टाफ और क्रू दोनों में इस समय हायरिंग चल रही है क्योंकि नई airlines आ रही हैं।
okay okay
इवन लॉजिस्टिक्स जो एयर कार्गो का बिजनेस है, uh, इसमें बहुत तेजी से हायरिंग हो रही है। uh, तो इस साल मुझे लगता है कि uh, ये एक सनराइज सेक्टर रहेगा जहां पे अनप्रेसिडेंटेड हायरिंग अपॉर्चुनिटीज। और अगर आप टेक्नोलॉजी में काम करते हो, क्योंकि covid ने ये सिखा दिया सबको कि technology is key for you know reaching the masses and distributing.
correct.
तो I think most of the businesses are focusing a lot more in technology and building their own tech capabilities.
तो जी आखिरी सवाल जो हमारे सब्जेक्ट, जो हमारे आज के कॉन्वर्सेशन का सब्जेक्ट भी है, aviation सेक्टर को pre Covid, sorry travel and tourism, overall hospitality sector को प्री covid लेवल पहुंचने में अभी कितना समय लगेगा?
देखिए, अगर एक जुमले में इस बात को कहूं तो पहले लोग सफर कर रहे थे जो कि इंग्लिश वाला सफर था जब covid टाइम था, और अब लोग सफर कर रहे हैं हिंदी वाला सफर।
अच्छा,
तो इस पिछले तीन महीने में हमने देखा है कि आ, बहुत सारी जगहों पे, चाहे आप बस बिजनेस में ले लें, ट्रेन बिजनेस में ले लें, चीजें प्री covid लेवल पे पहुंच चुकी हैं।
ओके,
फ्लाइट पे थोड़ा सा जो आ, असर आया है वो इस रशिया यूक्रेन क्राइसिस का आया है तेल के दाम में, जिसकी वजह से फेयर्स जो हैं वो काफी ऊपर चले गए थे, तीस चालीस परसेंट हायर थे समर में।
हम्म हम्म
आ, अब वो नीचे आ रहे हैं, अब एटीएफ के दाम भी कम हुए हैं और आज ही वो फेयर स्लैब्स जो फेयर कैप्स और मिनिमम मैक्सिमम फेयर डिफाइन करे थे गवर्नमेंट ने, वो आज रिमूव करने का आ, अभी आदेश आया है, आज ही ताजी खबर है। इकतीस अगस्त से वो भी चले जाएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि फेयर्स भी नीचे आएंगे और फ्लाइट भी जल्द ही प्री covid लेवल को आ, साल के एंड के पहले पार कर जानी चाहिए। तो मैं कहूंगा कि आ, अब सफर करने का टाइम आ गया है जो आपका वाला।
साल के सफर करने का टाइम आ गया और हम उम्मीद करेंगे कि साल के एंड तक प्री covid लेवल तक के नंबर्स पहुंचे। तो दोस्त, अगर आप aviation या फिर in general travel and tourism sector में एम्प्लॉयड हैं या फिर इसमें काम करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं शायद ये कॉन्वर्सेशन आपके काम आए, हम यही दुआ करते हैं। Alok ji, thank you very much for joining us, बहुत बहुत धन्यवाद। अगले हफ्ते दोस्त हम kambakht paisa dialogues के एक नए आयाम में जुड़ेंगे आपकी जेब से और आपकी जिंदगी से। तब तक के लिए शब बखैर।